Hello friends, welcome to Northeast traveller. आज काफ़ी दिनों बाद आप लोग को और एक जगह दिखाने के लिए जाएंगे जो कि असम में है। तो दोस्तों आज हम जाएंगे नौगांव टाउन से, असम के नौगांव टाउन से ठीक 10 किलोमीटर दूर एक गांव है, नाम है करहाली गांव। ये गांव बहुत ही खास है और क्यों खास है ये जानने के लिए हम और मेरे दोस्त एक प्रांजल शेख दोनों ने साथ गया है। और ये गांव क्यों खास है देखने के लिए ज़रूरी है अंत तक वीडियो का। आइए देखते हैं ये गांव। हम लोग नौगांव से जो रूपोही होकर जो रास्ता गया है वो भी नेशनल हाईवे है, वहाँ से गया है। वहाँ से जाने के बाद राइट टर्न लेके ये गांव, आप लोग पिक्चर में जो आर्ट होते हैं जैसे गांव का सभी होते हैं पिक्चर, ठीक वैसे ही ये गांव है। इतना खूबसूरत है। देखिए ये गांव की अब ईस्टर्न वेस्टर्न साइड से हम लोग जा रहे हैं। ये गांव में हम लोग एंट्री हो गया है। देखिए ये गांव के घुसने के साथ साथ गांव का नज़ारा देखिए, हर लैम्प पोस्ट कलर किया हुआ है, वो भी तिरंगा के जैसा है। देखिए पूरा का पूरा गांव है, यहाँ से घर शुरू, आगे से घर शुरू। एक खास बात यह है कि सब गांव का सभी घर में वाल है। ये देखिए welcome किया है हम लोग को, बिहू बिहू की ड्रेस से welcome किया है दो औरत। नेक्स्ट जाते हैं, देखिए हर घर में आपका बाउंड्री मिलेगा जैसे भी, और हर घर के सामने ऐसे एक प्रतिमूर्ति मिलेंगे। ये खेत, किसान खेत में जा रहा है, उसका बीबी खाना लेके पीछे पीछे आ रही है। आज का लिए नहीं है लेकिन गांव में है, और ये गांव इसलिए खास है। देखिए ये बिहू डांस कर रहे हैं। हर घर के सामने इधर फूल गाछ है, फ्लावर का बागान है, और ऐसा एक प्रतिमूर्ति खड़ा रखा है। और रात में ये बहुत ही अच्छा लगा है, हम सुना है, क्योंकि रात में लाइटिंग वगैरह भी होते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट ये गाय गाय को लेके खेत में जा रहा है हल चराने के लिए, ठीक है। और आगे देखते हैं इस घर का आगे क्या है, ये कुम्हार कुछ बना रहा है, यानी काम कर रहा है, ठीक है। एंड then next boundary में क्या है, देखिए कितना सुंदर सुंदर आर्ट भी करके रखा हुआ है। ये क्या है मालूम है? ये कराहली प्राथमिक गांव, कराहली गांव का ये नामघर है। Assamese culture का एक बहुत ही खास चीज़ है, नामघर है, जो शंकरदेव, श्री श्री शंकरदेव का एक वैष्णव धर्म है, उस धर्म का आधार पर ये नामघर है, प्रार्थना स्थल है। देखिए ये रथ यात्रा निकला हुआ है, ऐसे गेट बना है, बहुत ही बहुत ही चमत्कार, बहुत ही अच्छा। ये आप लोग को भी आएंगे तो दिल खुश हो जाएगा, कितना अच्छा, कितना सुंदर है ये। देखिए ये नामघर का पहला मुख्य द्वार है। ये नामघर का साइड में एक छोटा घर होता है वो है, इसमें दान पात्र है। देखिए वॉल में कितना सुंदर सुंदर आर्ट है, और साथ में एक फिशरी भी है जो हम लोग पुकुर पुष्कमी बोलते हैं। इस पुकुर में, इस पुखरी में कितना देखिए पानी जैसे साफ है और वॉल भी कितना सुंदर है। इसी का साथ देखिए आर्ट भी है, ढेकी में धान बन रहा है। गांव का जो कल्चर होता है, मतलब हंड्रेड परसेंट एक गांव का कल्चर ये सब पिक्चर किया है। ये बिहू गा रहा है, देखिए भैंस के पीठ में उठ के सिंगा फुकाता है, यानी ऐसा असम के कल्चर है बिहू का टाइम में। और ये देखिए, ये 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 गांव का लोग बहुत खुश है। हर घर में एक बाउंड्री है, हर घर में बहुत ही खुशहाल सीनरी है। ये देखिए बच्चा को पढ़ा रहा है, मतलब गप्पे सुना रहा है। पहले के ज़माना में साधु कथा बोलते हैं असम में, जो कहानी बोलते, किस्सा सुनाते थे। इस घर में ये देखिए एक फलवारा लगा हुआ है। तो वो सभी इस इस प्रतिमा के द्वारा ये सभी को ये गांव का लोग मतलब जीवित करके रखा है। भले ही आजकल काफ़ी डेवलप हो गया है, लेकिन गांव में ऐसे पहले के जैसे है। और हर कार्य एक सभी के <coughs> एक मतलब प्रतिमा के द्वारा लोग प्रदर्शित प्रदर्शित किया है। ये देखिए धान मल रहे हैं और जो बंदा है वो कुछ लेके जा रहा है खेत में या जो भी होगा, मतलब काम में है। गांव में क्या क्या काम होते हैं, हम लोग खेती करते हैं, हम लोग गाना भी, ये देखिए गाना भी गा रहा है, मतलब ये कीर्तन गा रहा है। शंकर देव जी का एक परंपरा था कीर्तन गाने का। ये देखिए चिड़ियाखाना भी जैसे बना रखा है, एक हरिन है, हिरन है, एक गंडा है, राइनो। असम का one horn rhino is the famous in the world, आप लोग सभी जानते हैं, तो उसको प्रदर्शित किया है। ये बिहुआ एक गीत गा रहा है, बिहू नहीं, ये भी कीर्तन का एक हिस्सा होगा, जो हरिनाम कीर्तन बोलते हैं। उसके बाद ये देखिए गाँव, हम लोग आते आते गांव का अंत तक आगे है। इतना अच्छा गेट है, देखिए आपका धन्यवाद दिया गांव की भ्रमण करने के लिए। और सामने ये क्या है मालूम है, ये इसको रंगमन बोलते हैं, जो थर्टी थर्ड नेशनल गेम में आसाम प्रोड्यूस किया था, वो रंगमन गांव का सामने लगा हुआ है। और ये चौक जैसा है, तीन जैसा है। ये है मूल गेट, यहाँ से आप लोग एंटर कर सकते हैं। नौगांव से सिर्फ 10 किलोमीटर दूर नेशनल हाईवे से जाएंगे तो, और जाके सामग्री ये साइन बोर्ड मिलेगा, यहाँ में ही है। वो जो सामने गेट देख रहे हैं वहाँ पे नेशनल हाईवे। चलिए नेशनल हाईवे दिखा देते हैं। ये है मुख्य द्वार गांव में घुसने के लिए। तो दोस्तों ये ऐसा मज़ेदार वीडियो पाने के लिए हमारा चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबा के।